दोस्तों पिछली वाली वीडियोस में ना मैं वादा किया था कि मैं एक वीडियो बनाऊंगा how to convert MBR to GPT without data loss, यानी कि इस वीडियो में ये दिखाएंगे कोई भी ड्राइव को फॉर्मेट किए बिना MBR से आप GPT में कैसे convert हो सकते। बहुत सारे वीडियोस में देखे होंगे कि MBR से GPT में जाने के लिए आपको सी ड्राइव को फॉर्मेट करना पड़ता है या आपको पूरा हार्ड ड्राइव को फॉर्मेट करना पड़ता है, तब जाके आप MBR से GPT में जा सकते हो। लेकिन इस वीडियो में मैं एक बिल्कुल आसान सा प्रोसेस लाया हूँ जिसकी मदद से आप MBR से GPT में जाएंगे, आपका जो सिस्टम है ना वो जेन्युइनली MBR से GPT में convert होगा और सिस्टम को भी फॉर्मेट नहीं करना पड़ेगा आपको। इस प्रोसेस के दौरान ना मैं ये वादा करता हूँ हंड्रेड परसेंट आप अगर ये मेथड पूरा जेन्युइन तरीके से फॉलो करके आप इसको यूज करोगे तो आपका एक परसेंट भी data loss यहाँ पे नहीं होगा। यानी कि आपका अगर सिस्टम MBR में था वो जेन्युइन विंडोज था तो वैसे के वैसी अब GPT में convert हो जाएगा, कोई data loss नहीं होगा।
मेरा जो वीडियो है 96% लोग उसको देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो यार। सब्सक्राइब नहीं करोगे तो आपका भाई आगे कैसे बढ़ेगा? थोड़ा सा हेल्प कर दो, सब्सक्राइब करने में कोई पैसा नहीं लगता।
दोस्तों पहले मैं दिखा देता हूँ, इस प्रोसेस को स्टार्ट करने से पहले आपको अपना कंप्यूटर का नेट कनेक्शन जो है ऑफ कर देना है। उसके बाद आपको Ease US Partition इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है और उसका जो फ्री की एक्टिवेशन की है वो भी आपको मिल जाएगा। यानी कि नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से आप इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लीजिए। एक जिप फाइल आपको देखने को मिल जाएगा, उस जिप फाइल के अंदर इंस्टॉलेशन फाइल और सीरियल की भी मिल जाएगा। उसके बाद जैसे आपके पास सब कुछ रेडी होकर आ जाएगा आपको इसको ओपन कर लेना है। लेकिन ओपन कर लेने से पहले मैं आपको एक सबूत दिखा देता हूँ। मेरा कंप्यूटर में दिस पीसी में राइट क्लिक करके मैं यहाँ पे मैनेज में जा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए डिस्क मैनेजमेंट में जाने के बाद यहाँ पे मैं राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज में जा रहा हूँ और यहाँ पे वॉल्यूम्स में जाने के बाद यहाँ पे मुझे दिख रहा है साफ साफ master Boot Record, यानी कि मेरा जो सिस्टम है वो MBR में है। ये गया MBR की बात। अभी दिस पीसी में जैसे ही जाएंगे, यहाँ पे मैंने आपको दिखाने के लिए सिर्फ दो ड्राइव रखा हुआ है। अगर ज़्यादा ड्राइव होगा तो ज़्यादा डेटा होगा तो उसमें टाइम ज़्यादा लगेगा, लेकिन आपको ये ट्यूटोरियल दिखाना है, इसके लिए मैंने यहाँ पे कुछ डेटा रखा हुआ है कि कोई data loss नहीं होगा, ये दिखाने के लिए। देखिए यहाँ पे एक फोटो रखा हुआ है और Ease US Partition Master tool जो है यहाँ पे वो भी रखा हुआ है। तो चलिए प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। ईज पार्टीशन ये उसको आपको ओपन कर लेना है, यहाँ पे येस कर देना है। फिर ऐसे ये जैसी ओपन हो जाएगा आपको यहाँ पे शो कर रहा है, यहाँ पे देखिए बेसिक MBR में है, तो आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिख जाएगा। ये इस ऑप्शन के बारे में मैं पहले ही बता चुका हूँ, माइग्रेट ओएस और क्लोन, इस ऑप्शन के बारे में मैं बता चुका हूँ। अगर आपको नहीं पता है तो उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, आप वहां से उसको चेक कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जो डिस्क जीरो लगा हुआ है इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक जैसे ही करेंगे आपको यहाँ पे convert to GPT ऑप्शन दिख जाएगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक जैसे ही करोगे यहाँ पे एक एग्जीक्यूट वन ऑपरेशन बोल के एक ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको यहाँ पे एग्जीक्यूट इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे आपका एक पॉपअप आ जाएगा। रिसाइज पार्टीशन, यहाँ पे डिस्क जीरो क्योंकि एक ही हार्ड ड्राइव लगा हुआ है। अगर आपका दो तीन हार्ड ड्राइव लगा हुआ रहेगा यानी कि एसएसडी और हार्ड ड्राइव लगा हुआ रहेगा तो यहाँ पे आपका जिस पे सिस्टम सी ड्राइव रहेगा उस पे डिस्क ज़ीरो हो रहेगा और दूसरा जो हार्ड ड्राइव होगा उसमें डिस्क वन रहेगा, टू रहेगा, थ्री रहेगा, ऐसे करके सीरियल बाय सीरियल होता चला जाएगा। तो आपको यहाँ पे देखना है यहाँ पे क्या क्या लिखा है कि ये जो पार्टीशन साइज है मेरा सेवेंटी एट जी बी से seventy seven point four G B तक जाएगा, क्योंकि MBR से जब GPT में convert होगा कुछ डिस्क ऑटोमेटिक यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या दिखा रहा है, रिबूट इज रिक्वायर्ड। जैसे अप्लाई करेंगे मेरा कंप्यूटर रिबूट हो जाएगा। अब देख लो अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या दिखा रहा है, some operation will take effect only after rebooting this computer, if you click yes computer will reboot to perform the operation. अगर यस करेंगे तो रिबूट हो जाएगा, कंप्यूटर जो है अपना परफॉर्म कर जाएगा। तो यहाँ पे यस कर देते हैं, देखिए कंप्यूटर रिस्टार्ट हो रहा है और बाकी अभी प्रोसेस स्टार्ट होगा। तो इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है, लेकिन आपको पेशेंस लेके वेट करना है। तो यहाँ पे देखिए कुछ कोडिंग वगैरह हो रहा है, तो आपको यहाँ पे वेट करना है। यहाँ पे फिर से ऑपरेशन स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पे दिखा रहा है to make sure your system restarts normally please set your motherboard to UEFI। देखिए यहाँ पे आपके पास ऐसा कुछ ऑप्शन आ जाएगा क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे UEFI को ऑन नहीं किया है। चलिए UEFI को ऑन कर लेते हैं। अभी दोस्तों यहाँ पे आपको अपना कंप्यूटर का बायोस मेनू में जाना है। अगर आपको नहीं पता है कि बायोस मेनू को कैसे एक्सेस करना है तो आप स्क्रीन पे ये फोटो देख सकते हो, इसको रेफर में ले सकते हो। यहाँ पे बायोस की UEFI की के लिए यहाँ पे सीरियल दिया गया है। अगर यहाँ से आपका प्रॉब्लम सॉल्व होता है तो अच्छा है, अगर नहीं पता चला आपका कंप्यूटर के लिए कौन सा की बायोस मेनू में घुसने के लिए हेल्प करेगा तो आप एक बार गूगल कर लीजिएगा। बायोस मेनू में आ जाने के बाद आपका जो कंप्यूटर है वो MBR में था, इसीलिए ये LEGACY सिलेक्ट किया हुआ रहेगा। तो आपको क्या करना है, UEFI को इनेबल कर देना है यहाँ पे। उसके बाद आप चेक करो कि आपका कंप्यूटर में सिक्योर बूट डिसेबल है या इनेबल है। अगर डिसेबल्ड है तो उसको आप इनेबल कर दीजिए। इस जगह पे एक बात आप ध्यान में रखिएगा, अगर सिक्योर बूट इनेबल करने के बाद आपका कंप्यूटर जो बूट नहीं हो रहा है तो आप फिर से सिक्योर बूट यानी कि फिर से आप बायोस मेनू में आ जाइए। बायोस मेनू में आ जाने के बाद आप सिक्योर बूट जो है उसको फिर से डिसेबल कर दीजिए। दोस्तों UEFI को ऑन कर देने के बाद कंप्यूटर जो है स्टार्ट हो रहा है नॉर्मली, आप देख सकते हो। यहाँ पे अभी भी काम चल रहा है, जैसे कि UEFI जैसे ऑन कर दोगे अभी भी ऑपरेशन चल रहा है। तो यहाँ पे थोड़ा टाइम और वेट करना पड़ेगा, फिर से कंप्यूटर स्टार्ट होगा। देखिए दोस्तों कंप्यूटर स्टार्ट हो रहा है, प्लीज वेट दिखा रहा है। इसका मतलब सी ड्राइव का भी data loss नहीं हुआ, कोई ड्राइव का कोई data loss नहीं हुआ, लेकिन MBR से GPT में convert हो चुका है। अब कंप्यूटर को ओपन कर लेते हैं। मुबारक हो दोस्तों, आपका कंप्यूटर स्टार्ट हो चुका है। अभी देखना यह है कि सच में MBR से GPT में convert हुआ है। यहाँ पे देख सकते हो डेस्कटॉप में मेरा जो जो फाइल्स था, जो जो सॉफ्टवेयर था वो भी अभी है, अभी काम कर, कर रहा है कि नहीं कर रहा है उस चीज को देखना है। This PC को ओपन कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए ये जो सॉफ्टवेयर का जो ड्राइव हमने बनाया था उसके अंदर जाते हैं। यहाँ पे देखिए वो फाइल्स भी है और ये सब कुछ ओपन भी हो रहा है, एक बार देख लीजिए। देखिए फोटो ओपन भी हो चुका है, तो इसका मतलब सब फाइल्स, सारे फाइल्स ठीक ठाक है। और this PC में अभी जाते हैं राइट क्लिक करके मैनेज में, इसके बाद डिस्क मैनेजमेंट, फिर यहाँ पे इसके ऊपर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज, फिर यहाँ पे GPT. अब देख सकते हो यहाँ पे GPT में
सच में convert हो चुका है।
उम्मीद करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है ना तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। लाइक करने के साथ साथ दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करने के साथ साथ जो बेल वाला आइकन आएगा उसको ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा, ताकि ऐसी टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियोस और ट्यूटोरियल रिलेटेड वीडियोस मैं आपके सामने अपलोड करता रहता हूँ, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अगर आपका भी मन में कोई सवाल है या कोई सुझाव है तो प्लीज नीचे कमेंट करके बताइएगा। आपका कमेंट पढ़ के मुझे इंस्पिरेशन मिलता है नया नया वीडियोस बनाने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।